पांच बक्रे हैं तो पचास हमेल तेल इसके इंदर मतब्द 10 हमेल के इसका कलर चेक कर लें आप आप भी जब फॉर्मुला बनाएंगे तो उसका कलर बिल्कुल लाइट येलो शेड में आ जाएगा है अराम अराम से इस तरीखेस को पूरा पिला दा है ठीक है वाई तो ये था तरीखा पिलाने का अगर आपके पास बक्रे दुम्बे बक्रियां या फिर बच्छडे भैंस वगरा भी पली वी हैं तो आपके लिए एक ऐसा फॉर्मुला लेकर आया हूं यह फॉर्मुला बर्सो पुराना है बहुत पुराने लोग भी इसको इस्तमाल करते थे और आजकल की जन्ग जनरेशन अपने जन्वर पर यह इस्तमाल करती है और इस फॉर्मुले का रिचल्ड में आपको बताता हूं कि आपका जन्वर गर्मी के मौसम में ठंडा रहेगा और साथ-साथ अपना वजन बहुत तेरी से बढ़ाना शुरू करेगा ठीक है तो जो लोग बखरे लेकर आगए यहां से वीडियो को जित तो नेशननर शर्णार भाते सारी चीज़ें मेरे पास हैं धीक है क्या क sono जिसको इंग्लिश में कहते हैसे मस्तडाइल यह मिरे पास भी है ठीक है और यह 60 ml की सेरेंज है 50 ml 60 ml की सेरेंज है और यह मेरे पास 200 ml तकरीबन जो है 200 ml मीठा पानी है पीनेगा ठीक है याद रहे कि खारा पानी आपने इस्तमाल नहीं करना आपने मीठा पानी इस्तमाल करना है अब इस फॉर्मॉले की खाजबा बता हूं भाई यह आपन बगरी को भी सकते हैं बारा अभी में फॉर्मॉला बनाने लगा हूं ठीक है और आपको हर एक चीज़ इंशाला तला आज की वीडियो में आपको देखने को मिलेगी तो वीडियो पूली देखना करना और अगर चैनल पे नए होना तो सब्सक्राइब का बटन दबा के साथ में बैल आग बन चाइब बन जा इसके बाद मैं इसके पानी में मिलाँगा घ्या जाएगा और धही मोटी मोटी होती ही ना वह चीजा हैं अनुने जा हुआ मैं कोई चीज्ज ज्यादा करनी है ना को चीज को करनी है अगर आपने बखरों को स्टार्ट अभी करना थे और कितना वह पिला सकते हैं अपने बखरों को ठीक है यह दोस्तों बाइए देखें बिल्कुल यह पानी के अंदर बिल्कुल मिक्स हो गया है अब मिलाएंगे इसके अंदर तेल लेके जो लोग फस्टाइम यूज कर रहे हैं उनके लिए यह है और जो पहले से यूज करते है पर पर ईयुज करते हैं वर ब whit teakon感覺 कoking बैर्य दम्य दोनों के लिए स्विस्ति के लिए और मेंदर को खोलता है कि छो और मैं तेल कितना मिलाओं आप दौनानी ओए ज्युक्प मैरे पास 5 वक्रे करीं चैंप कितना तेल अपनी निकालना है यह देखें वाई यह मैंने 10 ml तेल निकाला है अगर आपको नज़रा रहा हूँ स्क्रीन पे तो पूरा 10 ml मैंने तेल निकाला है यह होगा हमारा एक बकरा मैं इसमें डाल दूंगा इसको ठीक है अब मेरे पास बागी बचे चार बच्रे बखरे तो मैं जो है इसमें तक्रीबन 40 ml और तेल निकाल लेता हूँ ठीक है यह देखें वाई यह स्क्रीम पर आपको नज़रा रहा हूँ है 40 ml मैंने और 300 का तेल निकाल लिया है अब इसको करेंगे बोतल में खाली बस दस-दस ml के साथ से एक बखरी के लिए बहुत है ठीक है इसको अच्छी तरह मिस्क कर लेते हैं उसके बाद भी चलते हैं बगरों की तरफ और आपको पिलाकर दिखाता हूँ दोस्तों मिक्स हो गया तेल इसके अंदर ठीक है पानी दही और तेल ठीक है 200 ml पानी मीठा पानी एक पाउ दही और पांच बखरी है तो 50 ml तेल इसके अंदर मतलब 10-10 ml के साथ से बखरी के लिए इसका कलर चेक कर लें आप आप भी जब फॉर्मला बनाएंगे तो उसका कलर बिल्कुल लाए डियलों शेड में आ जाएगा ठीक है तो अब चलते हैं बकरों की तरह और आपको बकरे भी दिखाता हूं साथ सब्सक्राइब को पिला कर भी दिखाता हूं कि ताकि आप लोग भी मुतमाइन हो जाए बिल्कुल और फिस वीडियो के आखर में आपको पू तो पूरा साइट में पिलाओंगा यह देखें आप इस तरीकी से पिलाए जाता है एक तांग इदर रखें एक कल्ये से सिरिम इसको अंदर करें ठीक है अच्छी तरह समालें जबान नी पकड़ें बस ठीक है जबान पकड़ेंगे तो मसला है जबान ना पकड़ें और इसक को पसंद आया होगा मैं वाकी बकर को भी आप पिला देता हूं एक बकरे को मैं और पिला कर दिखा रहा हूं ताकि आप लोग मुत्माइन हो जाएं बस ठीक है इसको दरा सिरिंज को फिक्स करते हैं और उसके बाद बाद यसे गले में उसको उतार दें रहाम रहाम से दूस इसको पानी से अच्छी तरह दो लिएगा वाना यहां दाने निकल जाएंगे मैं इसको दो दूँगा दोनों को ठीक है तो यह तरीका कहा रहे है इसको फॉर्मुले को बनाने का और प्लाने का आपको पूरा बनाने का तरीका कारे मैं ने दिखाया है वीडियो में एक तो बगरा गर्मी के शदीद बनाने का प्लाने का प्लाने का जबरतस फाया है ना एक तो पहली वातत है कि आपका गर्मी के शदीद मतलब गर्मी की लपेट जब होती ही ना हीट्री स्टोक भी जब पढ़ जाता है उसमें भी वह ठंडा रहेगा हापे का नहीं ठीक है हापे का नहीं गरम नहीं होगा ज्यादा मस्तियां नहीं करेगा अगर आंडू बक्रा भी होगा ठीक है दूसरी बात यह पिलाने के बाद बक्रा लाजमी लाजमी हंडेट और टेन परसन वजन लाजमी बढ़ाएगा याद रखेगा यह बात ठीक है तो यह लाजमी पिलाएं अब इसको मैं आपको तरीका पार बताता हूं कि आपने कब प्लाना है शेडूल इसका क्या है शेडूल है बाई कि आपने यह हफते में पतली हो जाए और रेशियो बराबर सेट हो जाए तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगो पसंद आया होगा यह फॉर्मला यह फॉर्मला अभी से शुरू करें मैंने शुरू कर दिया अपने बग्रों पे और इंशालला चाला एक महीने बाद में अपने बग्रों का पर दिखाँगा हफते में एक से दोधाई प्लाना है बर जादा नहीं प्लाना ठीक है दो टाइम में इसका आपको बता रहाऊ इसको प्लाने के बाद आपने चेक करना है कि आपके बग्रों नजला तो नहीं हो रहा और साथ-सका हाजम परफेक्ट है नहीं अगर उसको वह तो उसको हाट डाइजिस नहीं कर पारा तो फिर आपने हर एक चीज की आधी-अधी मिगदार कर देनी है ठीक है और आधी-अधी मिगदार से स्टार्ट करना है दोस्तों उमीद करता हूं वीडियो पसना है तो लाइक शेयर लाजमी करना रोज़की आपने बहुत बोल गया ह मिलेंगे इंचाला नेक्स वीडियो में अपना खया लगना अल्द आप